मोदी सरकार के दो बड़े कदम, नोटबंदी और जीएसटी, ये कितने कारगर रहे, पीएम मोदी ने अपने इंटरव्यू में बताया है।
और नोटबंदी, ये दो सबसे बड़े फैसले रहे आपके। इस पर लोगों के अलग अलग विचार हैं, समर्थन में भी हैं, विरोध में भी हैं। विपक्षी दलों ने इसका काफी लाभ उठाने की कोशिश की। आप अपने इन दोनों कदमों को कितना सही, कितना कारगर मानते हैं और आपको क्या लगता है कि जो लक्ष्य आपने चुना था, क्या उस लक्ष्य की पूर्ति आप कर पाए इसके बाद?
पहली बात को इन दो चीज़ों को ही मेरी सरकार के काम मानोगे तो ये मेरे साथ बहुत बड़ा अन्याय है।
जी।
तो मैं चाहूँगा कि हमारी चार साल की अनेक उपलब्धियों का रिसर्च होना चाहिए।
जी।
क्या इस देश में बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ हो और उसके बाद भी 30-40 प्रतिशत लोग बैंकिंग व्यवस्था से बाहर हो और हम जी जान से जुट करके प्रधानमंत्री जनधन योजना ला करके मुख्य धारा में लोगों को लाने में सफल हो, क्या इसको काम नहीं मानेंगे? इस देश के कई स्कूल जहाँ बच्चियां पढ़ाई छोड़ देती थी क्योंकि स्कूल में बच्चियों के लिए अलग टॉयलेट नहीं था। एक साल का मिशन मोड में अभियान लेकर के चार लाख से अधिक स्कूलों में टॉयलेट बने, बच्चियों के लिए अलग टॉयलेट बने, ये सफलतापूर्वक पूरा करना, इसको काम नहीं माना जाएगा। कोई मुझे बताएं कि इस देश में करोड़ों परिवार, माताएं लकड़ी के चूल्हे के धुएं के बीच खाना पकाती थी। तीन करोड़ तीस लाख परिवारों तक इतने कम समय में गैस का चूल्हा पहुंचा देना, क्या इसको काम नहीं मानेंगे? इस देश के अट्ठारह हजार गांव अठारहवीं शताब्दी में जी रहे थे, बिजली का तार नहीं पहुंचा था। अगर उसको हम पहुंचाते हैं और मिशन मोड में पहुंचाते हैं, इसको काम नहीं मानेंगे।
जी।
क्या मेरे देश का किसान यूरिया के लिए रात रात कतार में खड़ा रहता था, यूरिया की चोरी होती थी, कारखानों में चला जाता था। सरकार ने अपनी योजनाओं से यूरिया का उत्पादन और यूरिया की एफिशिएंट वितरण और नीम कोटिंग यूरिया, क्या इसको काम नहीं मानेंगे? नब्बे पैसे में गरीब का इंश्योरेंस, नब्बे पैसे में, और अठारह करोड़ गरीब परिवार इंश्योर्ड हुए।
उनके परिवार में आपत्ति आई तो ऐसे परिवारों को करीब 2000 करोड़ रुपया की राशि पहुँची। क्या इसको काम नहीं मानेंगे? एलईडी बल्ब 28 करोड़ एलईडी बल्ब देश में लगाए इसी कालखंड में, और 28 करोड़ एलईडी बल्ब लगाने के कारण हजारों मेगावाट बिजली इस देश में इसकी बचत हुई। एनवायरनमेंट का फायदा हुआ, आर्थिक फायदा हुआ। साथ साथ जिन परिवारों ने एलईडी बल्ब लगाया उनका जो बिजली का बिल आता था, किसी का साल भर का 200 कम हो गया, किसी का साल भर का 1000 कम हो गया, किसी का 500 कम हो गया। और पूरे देश में अनुमान ऐसा है कि एलईडी बल्ब के कारण 14,000 करोड़ रुपयों का बिजली का बिल कुल मिलाकर के देश के मध्यम और निम्न मध्यम परिवारों का कम हुआ है। क्या इसको काम नहीं मानेंगे? और ये सारे मैं आर्थिक कामों की बात कर रहा हूं।
जी।
आर्थिक कामों मैं ऐसा गिना सकता हूं कि शायद ज़ी न्यूज़ को सप्ताह भर मेरा इंटरव्यू दिखाते रहे तो भी। अब जहां तक जीएसटी का सवाल है, जब अटल जी की सरकार थी तब इसका विचार शुरू हुआ था, बाद में सरकार आई, प्रयत्न हुआ, लेकिन यूपीए सरकार ने जो राज्यों के इश्यूज थे उन इश्यूज को एड्रेस करने में किसी न किसी कारण से, चाहे राज्य उनको समझाने में सफल नहीं हुए या उन्होंने तय कर रखा था, वो तो राज्य बोलते रहेंगे। जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था, गुजरात की बात मैं उस समय रखता था, भारत सरकार नहीं सुनती थी। जो बात मैं रखता था वही तमिलनाडु रखता था, भारत सरकार नहीं सुनती थी। मैं जो बात रखता था वही महाराष्ट्र रखता था, लेकिन उनकी पार्टी थी तो वो चुपचाप रहते थे, हिम्मत के साथ बोलते नहीं थे, लेकिन उनके इश्यू थे। हमने आने के बाद राज्यों के इश्यूज को एड्रेस किया और उनके आर्थिक तकलीफ न हो उसके लिए समाधान के रास्ते खोजे, व्यवस्थाएँ बनाई, और उसका परिणाम हो जीएसटी हुआ है। तो जीएसटी की सफलता में सबसे बड़ी बात है भारत के फेडरल स्ट्रक्चर की ताकत के दर्शन हुए हैं। हमने ट्रू स्पिरिट में फेडरल स्ट्रक्चर का सम्मान किया है जिसने जीएसटी लाया है। और एक देश एक टैक्स, उस दिशा में जाने में हमने बहुत बड़ी सफलता पाई है और उसका परिणाम मिलेगा कि ये ठीक है कि एक व्यवस्था जब बदलती है आप एक घर में से नए घर में जाते हैं तो भी
तकलीफ होती है,
एडजस्ट होना होता है। कभी आप किसी नए घर में जाकर के सो जाते हैं और सुबह उठते हैं, अगर पुराने घर में बाईं तरफ बाथरूम की आदत है तो उठने के बाद बाईं तरफ ही चले जाते हो, फिर ध्यान में आता नहीं नहीं बाथरूम तो नए घर में राइट साइड पे है।
जी।
तो ये तो मनुष्य के सहज होता है। तो इतनी बड़ी व्यवस्था बदलते हैं तो, और लेकिन मैं मानता हूं कि कोई कल्पना नहीं कर सकता है कि इतने बड़े देश में इतने कम समय में इतना बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन। मैं जानता हूं आज इसकी कोई सकारात्मक रूप से चर्चा नहीं करेगा, उसमें राजनीतिक चीजें होती हैं, लेकिन जब दीर्घकालीन व्यवस्थाओं को देखा जाएगा, मुझे पक्का विश्वास है कि इन प्रयत्नों को बहुत सफल प्रयत्न के रूप में देखा जाएगा।
माना जाता है कि सरकार की घोषणाएं वोट बैंक और चुनावों को ध्यान में रखकर होती हैं। फिर मोदी सरकार ने नोटबंदी और जीएसटी जैसा रिस्क क्यों लिया? पीएम मोदी ने इस सवाल का भी जवाब दिया।
ये दोनों जो कदम है इनको चुनावी राजनीति में राहु और केतु की तरह माना जाता है। और आपने जब डीमोनेटाइजेशन किया तो उत्तर प्रदेश का चुनाव आने वाला था, और जब जीएसटी आप लाए तो गुजरात का चुनाव आने वाला था। और जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, ये दोनों राहु केतु की तरह हैं। चुनाव की अगर आप बात करें तो आपको इस बात की भी आशंका रही होगी कि इसका, इसका उल्टा असर भी पड़ सकता है वोट बैंक वाली राजनीति पर अगर आप बात करें तो। उसके बाद भी आप इतने दो बड़े चुनावों से पहले ये कदम लेकर आए, इसके पीछे आपकी क्या सोच थी? और क-, आपकी किसी ने आपको रोका नहीं कि अभी रुक जाइए, क्योंकि पहले हम जानते थे कि सख्त कदम चुनावों के बाद लिए जाते थे, चुनाव से पहले नहीं।
मेरा ये स्पष्ट मत है और ये मेरा कन्विक्शन है कि देश हमें चुनाव जिताने के लिए, सरकार बनाने के लिए नहीं बिठाता है। देश हमें पांच साल जनता जनार्दन के लिए सही निर्णय करने के लिए, निर्णयों को लागू करने के लिए बिठाता है। देश का दुर्भाग्य यही रहा है कि सरकारों ने अगला चुनाव जीतने के लिए सरकारें चलाई है। मेरा मत है देश का भला करने के लिए सरकार चलानी चाहिए, देश को ईज ऑफ लिविंग की ओर ले जाने के लिए सरकारें चलानी चाहिए, लंबे अरसे तक देश के सामान्य मानवी का लाभ हो, एम्पावरमेंट ऑफ पीपल हो, एम्पावरमेंट ऑफ पुअर हो, एम्पावरमेंट ऑफ वीमेन हो, इस पर बल देते हुए सरकारें चलानी चाहिए। चुनाव ये बाय प्रोडक्ट होना चाहिए। और आपने देखा होगा, मेरे गुजरात के कार्यकाल को भी देखा होगा, यहां भी देखा होगा, और जो इंसान चुनाव केंद्रीय सोचता ही नहीं है तो उसको निर्णय करने में दिक्कत नहीं होती है।